Hello students, I am Arthi and I welcome you all to my channel Arthi Education World. Dear students, in this video हम discuss करेंगे आपकी 9th क्लास की सामाजिक विज्ञान विशे की वर्क सीट No. 45 जिसकी डेट है 17 अक्टूबर 2020. प्यारे बच्चों, हम पिछली दो वर्क सीट में हमने नाजीवाद और हिटलर का उदय पढ़ा था, अब ये इसका पार्ट 3 है जो हमारी वर्क सीट आई है आपके इतियास से, ठीक है? चले पढ़ते हैं, हिटलर का उदय, हिटलर का उदय के क्या कारण थे, हिटलर का उदय कैसे हुआ? देखते हैं, हिटलर का उदय हिटलर जर्मनी सेना में सिपाही था, आप समझे हिटलर कौन था जिसने इतना राज के जर्मनी को तकाताना सारा है, वो पहले जर्मन सेना में सिपाही था प्रतम विश्युद में जर्मनी की पराजह हुई और वर्साय की संदी ने उसे दुखी और आग बवुला कर दिया वह बहुत परेशान हो गया और गुस्चे में भर गया 1919 में उसने जर्मन वर्क्स पार्टी की सदस्य दली देखें यहां से इसका सफर शुरू हुआ जब उसने 1919 में जर्नल वर्क्स पार्टी में में मेंबर सिप ले ली जिसे बाद में नेशनल सोसलिस्ट पार्टी का नाम दिया गया और यह जो जर्मन वर्क्स पार्टी थी इसी क नाम रख दिया गया बाद में National Socialist Party और इसी को Nazi Party के नाम से जाना चाता है ठीक है तो चाहिए आप German Works Party के लिजिए ये सबसे पहले इसका नाम था और National Socialist Party इसका बाद में नाम हो गया और इसी का दूसरा नाम Nazi Party है जो famous है ठीक है अर्थ विवस्ता खराब हो चुकी थी अर्थ विवस्ता की बद्वेहाली थी क्योंकि जर्मन विश्विद में हार गया था राजनिती खाली पंट आ गया था क्योंकि राजनिती में कोई विकल्प नहीं मिल रहा था कि जो सामने आए एक देश का बेड़ा पार करे समाज में जा रहे संकट ने हिटलर के सत्ता में पहुंचने का रास्ता साफ कर दिया और संक जो समाज में इतना बड़ा संकट आ रहा था आर्थिक संकट राजकता फैल ले थी तो अब हिटलर उसके सत्ता में इसलिए उसके पहुंचने के रास्ते साफ हो गई क्योंकि कुछ नहीं थ तोरान नासी वाद ने एक जन आंदोलन का रूप ग्रण कर लिया अब जब इतनी मंदी पड़ी हुई थी तो एक नासी वाद का जन आंदोलन के रूप में हो गया कि लोगों का आंदोलन है यह इस तरीके से हो गया 1929 के बाद बैंक दिवालिया हो चुके थे 1929 के बाद बैंक बिल्कुल क्योंकि उसके बाद उन्हें वरसराय की संदी जो हुई थी उसमें उनको पैसा भी देना पड़ा था एक तो हार गे कुछ ने बचा और दूसरा उपर से जो था वो भी उनने देना पड़ा काम धंदे ब लोगों को लगा ने वादे दे रहा था तो लोगों को लगा य Аँशा भी दिखाई दे रहा था कि बहतर भर विश गयर मिल सकता है तो इस से मिल सकता है 1929 में नाच्सी पार्टी को जर्मन संसद राइंक स्टॉंग ने के लिए हुए चुनावों में महज 2.6 फीजदी वोट मिले थे जो 1929 में चुनाव हुए और यह जो नाच्सी पार्टी थी उसमें केवल 2.6 वोट यह समझे ले 2.6 फीजदी वोट कितने होते बहुत कम तो वह मिले थे जबकि 1932 के आते आते आप देखे कितना नंबर ऑफ परसेंटेज इंक्रीज हो गया 2% से 37% 35% का इजाफा हुआ और सबसे बड़ी पार्टी बन गए यह नाच्सी पार्टी हिटलेर की पार्टी आप सबस नाजी प्रचार की भी एक कला थी नाजी हिटलर जबर्जस्त वक्त था बहुत अच्छा स्पीकर था बहुत अच्छी स्पीचिस देता था अपने जोसीलो भासनों और सक्तिसाली राष्ट की स्थापना वर्साय की संदी में हुई नाइन साफी के प्रतिसोद और जर्मन सम दूंगा और प्रतिसी रोध लेंगा जो हमारी समाज में इज्जत खोई है उसको वापस दिलाओंगा बेरोजगारों को रोजगार मिलेगा जैसी की नेता लोग करते हैं अगर नेता एक अच्छा वक्त होता है तो फिर लोग उसको पसंद भी करते हैं अब आप नरेंद्र का अच्छा वक्ता हो और उसमें जो फो तो उसका पो उसमें चार चांच लगा देता है मतलब उसको मतलब उसका फ्यूचर अच्छा निकल जाता है तो ऐसे ही लर में हितलर को तो और भी आप उपरॉर्चूनिटी मिली सकती प्रदेशन करूँगा आडंबर करूँगा थोड़ा सा दिखावा करूँगा तो लोग इससे कितने जुड़ेंगे लोगों में समर्थन दरसाने और परसपर एक्ता का भाव पैदा करने के लिए नास्चों ने बड़ी बड़ी दे लिया और जन सभाएं आयोजित की क्योंकि लोगों को उनको ये दिखाने के लिए देखो कितने लोग हमें सपोर्ट कर रहे हैं तो लोग सपोर्ट भी करते हैं ना स्वास्तिक छपे लाल जंडे नासी सल्यूट और भासनों के बाद खास अंदाज में तालियों की गड़ गड़ा हट ये सारी चीजे सक्ति प् बस्ति है तो ये सारी चीजें उसके सक्ते प्रदेशन में थी नाक्शियों ने अपने धुमाधार प्रचार के जरिए हिटलर को एक मसीहा एक रक्षक और अवतारी के रूप में पेस करिया तो जो नाक्शियों की पार्टी थी उन्होंने लिखाया भई हमें मसीहा मिल यह ह हमारी नईया पार उतार सकता है, यह हमारा रख्षक है, यह अवतार के रूप में जलम लिया है, इसने हमारी विगडे हुई अर्थिवरस्ता को, हमारी बिरोजगारी को, हमारे जो और भी सारी समस्या हैं, उनको सोल करने के लिए, यह जबी उस समाज में अच्छी तलगती थ थी जिसके प्रतिष्टा और गर्व का एसास चक नचूर हो चुगा था तो क्या हुआ उनको तो अच्छा ही लगएगा कि चलो ये मिलेगा हमें और जो एक भीशन आर्थिक वेराजनितिक संकट से गुजर रहा हो जो देश तो उसके लिए तो ये सारी प्लस पॉइंट थे तो इसलिए लोगों को वो अट्रेक्ट करने में अपने साथ जोडने में सफल हो पाया आप देखो लोकतंत्र का ध्वन्स कैसे हुआ कैसे लोकतंत्र खतम हुआ 30 जन्वरी 1933 को राश्पती हिंडेन बर्ग ने हिटलर को मंत्री मंडल में सबसे सकती साली पद चांसलर का पद दे दिया कब दिया ये 1933 में 30 जन्वरी को और जब तक नासी पार्टी रूडिवादियों को भी अपने उद्वस्यों से जोड़ शुकी थी जो भी रूडिवादी लोग थे उन्हें भी अपने सपोर्ट में ला सुकी थी सत्ता हासल करने के बाद हिटलर ने लोकतंत्रिक सासन की सरचना और संस्तानों को बंग करना शुरू कर दिया तो जो भी उसे ऐसा लगता है था कि लोकतंत्र है कह है, सारे लोगों की जरुवत होती है इसमें, तो वो उन चीजों को, उन डिपार्टमेंट को खतम करता जा रहा था, उन इंस्ट्रिट्ट्स को खतम करता जा रहा था, जिससे उसका मतलब एक छत्र राज चल सके. 28 फरवरी 1933 को जारी किये गए अगनी अध्यादेश के जरिये अभीव्यक्ति प्रेस वे सभा के आजादी जैसे नागरिक अधिकारों को अनिश्चित काल के लिए निलम्बित कर दिया गया तो जो भी प्रेस होनी थी सभा करने किया जाती थी नागरिक अधिकार थे उनको उसने सब को सस्पेंट कर दिया कि अभी एक अध्यादेश लाया और बोला कि अभी तक ये सब सस्पेंट है अब ये सभा नहीं होगी कहीं पे प्रेस करने किया जाती नहीं है और नागरिकों के जन्वरी को तो बना चांसलर अब 30 मार्च 1933 को विशेसा अधिकार अधिनियम ले आया है इनेबलिंग एक्ट जिसको इंगलिश में क्या बोलते हैं इनेबलिंग एक्ट और इनेबलिंग एक्ट के जरिए हिटलर को संसत के हासिया पर दकेलने और केवल अधियदैसों के जरिए शासन चलाने का निरंकुस अधिकार मिल गया अब इस Act को जो वो लेकर आया तो अब संसत को क्या ले आया कि संसत का अब कोई अधिकार नी बचा अब वो जो करेगा वो ही अब वो जो अध्यदेश आएंगे उसके according की सासन होगा और निरंकुस उस पे कोई अंकुस नहीं लगा सकता है कोई पाबंदी नहीं तो जैसे करना केवल वो संगटन चल रहे थे और जो भी राजनीतिक पार्टी ती यह कोई भी ट्रेड यूनियन थी सब को सब पे बैन लगा दिया समझी कूँकि आप उसने केवल अपनी पार्टी और उससे भी जो जो भी जुड़े हुए संगठन थे उनको चोड़ा अदर्वाइस सब क खेंचक को वेन रहासपित हो गया अब उसने सब चीज़कर हो साद लिए से मजाइबाते हुनी संगर फुद्रीक Locke जर्मेनी की अर्थवेस्ता को खराब होने के बाद वहाँ पर बेरोजगारी की मूले वर्दी व्यापार और वानेज्य का पतन हुआ था हिटलर का प्रभावसाली व्यक्ति तो उसका बड़िया वक्ता होना और उसका बड़िया संगठन करता होना उसके उदय में सहयक बने और राजनितिक उतल पतल से लोगों का लोगतंतर में विश्वास भी उड़ गया था तो इन सभी कारणों से क्या हुआ हुआ हिटलर का बच्चो आज चू प्रसंद है ना थोड़े से बड़े हो सकते हैं लेकिन आपको इन कोशन के आंसर इतनी लिखने ही पड़ेगे अगर अपना इफेक्टिव क्योंकि अगर यह आएगा आपका तो आपका दो तीन चार नंबर में आ सकता है तो इतना तो आपको लिखना ही पड़ेगा उसके लिए क्योंकि मैंने पॉइंट ही दिये हैं अब देखिए जर्मन लोगों ने हिटलर से कौन-कौन से वादे किया क्या वादे किये सकती साली राष्ट बना दूंगा वर्साय की संदी में हुई ना इंसेफी का प्रतिसोद लेंगे जर्मन समाज में खोई हुई प्रतिस्टा वापस दिलाएंगे बेरोजगारों को रोजगार मिलेगा और नोजवानों को एक सुरक्षित विद्वश्चे का आश्वशन दिया ये सारे वादे किया जर्मन लोगों से हिटलर ने और बन गया सत्ता पे काबज हो गया चलिए अब देखते हैं तीसरा को फिलाने के लिए मीडिया का बहुत समझ कर परियो किया तो आप इतना भी लिख सकते हैं इसको पूरा लिख देंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा यूंग फोंक संगठन भी बनाया था बच्चों इस वर्क सीट में नहीं है लेकिन मैं आपको बता दू यह डिजिनल अब लिख सकते हैं यूंग फोंक संगठन भी बनाया था जो 14 साल से कम आयू के बच्चों का था 10 साल के उमर के बच्चों को इस संगठन में सदसे लेने पड़ती थी तो इससे भी उसने ये भी उपाय किया था लोगतंतर की नियू समाज के हिसाब से नियंतरत करने के तो आप इस तरीके से इसका आंसर लिखेंगे अच्छा बच्चों ये है आपकी गतिविदी क्या मीडिया पर प्रचारित बातों और विचारों से आप प्रभावित होते हैं कोई एक उधारन दो तो बच्चों आप मीडिया से क्योंकि मीडिया इसने भी क्या मीडिया का ब सिक यहां पर मीडिया पर अपने रोल मोडल का किसी खास उत्पादन से करने पर हम उसकी तरफ आकरसित होते हैं जैसे अगर कोई अभी नेतरी बहुत सुंदर है और वे ये बताए इस क्रीम का प्रियोग करके इतनी सुंदर हूँ तो लड़कियों को लगता है कि वे स्क्रीम से सुन्दर हो जाएंगी और खरीद लेती है। जाएंगी कर ले न बचो ये जो जाएंगे लिखा ना ये प्रिंटिंग मिस्टेग है। खर इतनी तो आप कर सकते हो। मैं जानती हूँ, जो भी मेरे से जूड़े हो बचे होशाएर बचे है। खरीद लेती ठीक है देखो दूसरा देखो कोई प्रसिद खिलाडी या भी नेता किसी उत्पादन का प्रचार करते हुए कहे कि इसकी वज़े से मैं जवान और तंदुरुस्त बना रहता हूं तो यू आउ को लगता है इस उत्पादन का प्रियोग करना चाहिए ठीक है तो हां लिखे कि मीडिया पर पड़ता है प्रभावित होते हैं और उसके बाद आप या तो यह आंसर लिख दीजे या यह आंसर लिख दीजे लेकिन पहली लाइन आपको यह लिख देना है या फिर यह लिख दीजे ठीक है यहा करके मैंने दो आंसर दिये तो बच्च भी करना बच्चो जिस तरीके से आप मझे सपोर्ट कर रहे हो फिर जिस तरीके से सपोर्ट करते रहें थैंक यू